उत्तराखंड मुक्त विश्य विद्याले के सभी शिक्ष्यार्थियों को मेरा नमस्कार मैं हूँ डॉक्टर पूजा भट उत्तराखंड मुक्त विश्य विद्याले के ग्रह विज्यान विभाग से आज का हमारा व्याख्यान पारिवारिक संसाधन प्रबंधन से है जिसमें हम जानेंगे ग्रह प्रबंधन के विशे में आईए जानते हैं ग्रह प्रबंधन को पढ़ने के क्या उद्देश है शिक्षार्थियों जब भी आप इस ग्रह प्रबंधन के बारे में पढ़ेंगे आप जान पाएंगे कि ग्रह व्यवस्था क्या होती है और ग्रह प्रबंधन की जो प्रोसेस है वो किस प्रकार होती है इसके अतरिक्त जो जब आप इसकी प्रोसेस को समझ जाएंगे तो आप उसको अपने practical life में भी implement कर पाएंगे क्योंकि जैसा कि आप सब जानते हैं कि हमारे चार वो जो भी चीजे होती है वो किसे ने किसी प्रकार से एक management के थूही होती है चाहे वो घर में खाना बनाना हो चाहे वो हमारी घर की repair हो या फिर हम बात करें किसी भी professional level पे तो सब जगे ही प्रबंधन एक आवश्यक घटक है इसलिए आप सभी के लिए बहुत आवश्यक है कि आप गरह प्रबंधन को जाने जब हम घर प्रबंधन की बात कर रहे है तो आप लोगों को पता होना चाहिए कि घर actual में किसे कहते हैं कितनी बार आप लोग घर और मकान को एक सांती यूज़ करते हैं लेकिन इन दोनों में अंतर है जब हम बात करते हैं मकान की तो मकान से हमारा तात पर ये एक investment से है जो आपके लिएक asset हो सकता है क्योंकि मकान का अर्थ है कि इट पत्थर कंक्रीट से बना हुआ एक structure मकान है परन्तु जब उस मकान में लोग आकर रहने लगते हैं और भावनात्मक रूप से जुड़ जाते हैं तो वो मकान घर कहलाता है इसलिए हम कह सकते हैं कि जो घर है उससे हमारा भावनात्मक संभन्द होता है क्योंकि आपको उसी घर से आपको values मिलती है जो आपके साथ lifelong चलती है इसलिए ये बहुत आवश्यक हो जाता है कि आपको पता हो कि आपको उस घर का प्रबंधन किस ट्रकार करना है जब हम बात करते हैं प्रबंधन की तो जैसा मैंने आपको बताया कि प्रबंधन हर शेत्र में हर लेवल पर व्यापत है इसलिए इसका ज्यान हर एक व्यक्ति के लिए अतियावश्यक हो जाता है ग्रह प्रबंधन के विशय में आगे बढ़ने से पहले हम जानेंगे इसकी कुछ परिभाशा कि परिभाशिक रूप से इसे क्या कहते है अगर परिभाशा की बात की जाए तो इसे कैसा कह सकते है कि ग्रह व्यवस्था परिवार के लक्षों को प्राप्त करने के लिए परिवार के शोतों या संसाधनों के उपियोग वितु किया गया आयोजन, नियंदर्ण, एवं, मुल्यांकन है या फिर और इसे हम सररश अब्दों में कहें तो आप कह सकते हैं कि प्रबंधन क्या होता है हर एक की लाइफ में कुछ लक्ष होते हैं कुछ दीरगालीन होते हैं और कुछ लगुकालीन होते हैं तो उन लक्षों को प्राप्त करने के लिए आप जैसे भी अपने जो रिसोर्सेज हैं उनको यूज करते हैं तो उसे हम कहते हैं ग्रह प्रबंधन ग्रह प्रबंधन में आपने अपने रिसोर्सेज का लिमिटेड यूज करना है और ये कामना करनी है कि आप उनसे maximum achieve कर पाए जिसके लिए आप जो घर व्यवस्ता के जो different processes है जैसे आयोजन, नियंतर्ण and मूल्यांकन इनका use करते है जब भी आप ग्रह प्रबंदन करते हैं तो ये तो आपने देखा कि आपने उद्देशे तो प्राप्त कर लिए लेकिन आपने ये भी देखना है कि जिन उद्देशेओं की प्राप्ति आपने करी है वो आवशक थे या नहीं थे इसके अलावा क्या आपने अपने उद्देशेओं की जो पूरती की है वो कुशलता पूरवक करी है या नहीं करी है इसके अत्रिक्त जो सर्वोत्तम महत्वपूर्ण है वो यह है कि आपने जिस प्रकार से अपनी ग्रह व्यवस्ता बनाई है उसते जो बाकी आपके फैमिली मेंबर्स हैं उनमें भी सोहार्थ बना रहें किसी प्रकार का मनमुटाव की जगे नहीं है ग्रह प्रबंदन में तो बड़ा और देखें ऐसा कह सकते हैं कि ग्रह प्रबंदन एक प्रोसेस है यह तब तक चलती रहेगी जब तक आपके जो उदेश्य है वो पूरे नहीं हो जाते हैं इसके अत्रिक्त आप ग्रह प्रबंदन को एक हुमन एक्टिविटी कह सकते हैं भले ही कारे मशीनों दवार है इसके अलावा कुछ लोग कहते हैं कि यह कला है और कुछ कहते हैं कि विज्ञान है इसे कला इसलिए कहा जाता है क्योंकि इसमें पर्टिक्लर परसन जो की प्रबंदन कर रहा है उसको प्रेक्टिस और अनुभव होना अत्यंत आवश्यक है और विज्ञान की श्रेडी मे इसलिए हमें से रख रहे हैं क्योंकि आजकल बहुत सारे rules and principles आ गए हैं जो apply करने जरूरी हैं क्योंकि उनके use से आप अपने goals को effectively achieve कर पाते हैं इसके अलावा जो प्रबंदन है वो एक universal activity है आप देखेंगे कि समाज के हर स्थर पर प्रबंदन आवश्यक है चाहे वो personal level हो चाहे फिर वो professional level हो आईए अब हम बात करते हैं ग्रह प्रबंदन के विभिने चरण कौन से हैं ग्रह प्रबंदन में सबसे पहरा चरण आता है आयूजन अथार्थ प्लैनिंग उसके बाद आता है संगठन फिर है नियंत्रन आखिर मा आता है मूल्यांकन आईए जानते है नियोजन क्या है नियोजन के विशे में ऐसा कहा जा सकता है कि यहाँ एक प्रथम सीड़ी है या फिर ये एक की स्टेप है इसके बिना आप आगे नहीं बढ़ सकते और प्लैनिंग वैसे भी आप देखिए किसी भी चीज के लिए सबसे इंपॉर्टन पार देखिए तो ये शौर है कि जो आपके उद्देश है वो पूरे होंगे इसलिए आपको प्लैनिंग करते टाइम बहुत ही जादा सावधान रहना है जो आपकी प्लैनिंग है इसमें सबसे इंपॉर्टन्ट है डिसिजन मेकिंग आती है इसमें आपने क्यूंकि आपको पता है कि आपके पास resources कौन कौन से है और उन resources को आपने किस प्रकार से use करना है ये सब आएगा आपका के अंतरगत और mental level पे वो process चलती ही रहेगी आपके दिमाग में इसके अत्रिक्त ऐसा कह सकते हैं कि यह flexible है और पडिवर्थनशील है आप किसी भी stage में आके अपनी planning को change कर सकते हैं या उसमें कुछ alternate option ला सकते हैं और ऐसा कहा जा सकता है कि जब भी आपको planning करनी है तो आपने जो आपका कारी है उससे पूर्वी उसकी planning कर लेनी है तो इसलिए planning हमेशा कारी करने से पूर्वी की जाती है नियोजन एक वैज्ञानिक पद्दती है जो की एक क्रमबद रूप से संपन्न की जाती है तथा नियोजन का आधार लक्षों एमम उद्देश्यों की पूर्थी करना है इसका अर्थ यह है कि जब आप planning कर रहे हैं क्यों कर रहे हैं अपने लक्षों या उद्देश्यों की प्राप्ति के लिए ही planning हो रही है नियोजन में आप क्या करते हैं जब भी आपको चीज़े planning करते हैं तो बहुत सारे options अपने पास रखते हैं तो उन options में से best alternative छाटना ही नियोजन है और नियोजन जब भी आप कर रहे हैं तो उसका practical होना बहुत आवश्यक है तो इसलिए जब planning करते हैं तो वो किसी भी तरगी की नहीं होने चाहिए उसका एक आधार होना चाहिए जो की practically possible हो नियोजन पूर्वा नौपे आधारित है जिसमें कारे को सुनोयोजित तरीके से पूर्ण करने हेतू संसाधनों को संगठित किया जाता है नियोजन के प्रकार नियोजन दीरकालीन भी हो सकता है और अल्पकालीन भी हो सकता है ये डिपेंड करता है कि आपके लक्ष क्या है आपका आपका उद्देश क्या है किस चीज के लिए आप planning कर रहे हैं उसके हिसाब से ही आप अपने planning को तयार करेंगे अपने लक्ष के according. अब जानते हैं नियोजिन के चरण क्या क्या होते हैं? सबसे पहले नियोजिन के चरण है भविश्यमानी करना. आप देखते हैं कि आपके लक्ष क्या है और उसके according आप forecast करते हैं कि आप ऐसा करने वाले हैं. आप future predict करने की कोशिश करते हैं कि हमें ऐसा करना है तो उसके लिए एक रूपनेखा तयार करते हैं आप. फिर आप देखेंगे कि problem क्या है आपकी, किस चीज के लिए आप particular planning कर रहे हैं, उसके पश्यात आप different alternative तलाश करेंगे अपनी उस तमस्या को समाधान करने के लिए. उसके बाद आप सबसे अच्छा जो विकल्प है उसका चुनाव करेंगे, उसके बाद आप planning को execute करने के लिए उत्तरदाइत्व लेंगे या फिर किसी को उसकी जिम्मेदारी सौपेंगे. उसके पश्यात आपकी कारिक्रेम की एक रूपरेखा बनेगी, कौन सी चीज कब होगी और कौन इसे समपन्न करेगा. उसके लिए समय की अनुसूची बनेगी, एवं बजट बनाया जाएगा. उसके बाद एक क्रियाविधी विक्सित की जाएगी और लास्ट में फिर आप नीती का विकास करेंगे. आपने इसे प्लैनिंग तो कर ली है, लेकिन इसकी कुछ सीमाएं होती है. सीमाएं क्या है? जैसे मैंने आपको बताया कि आप बहुत सारा अल्टरनेटिव में से एक बेस्ट अल्टरनेटिव आपने चूज करना होता है. तो उसमें से आप कौन सा अल्टरनेटिव चूज करें, ये एक समस्या है. क्योंकि आपको नहीं पता है कि कौन सा alternative चूज करके best result मिलेंगे तो यहाँ पर आपको एक समस्या का सामना करना पड़ सकता है अगला आता है विश्विस्नी सूशनाओं के आकलन की समस्या क्योंकि जब आप planning कर रहे हैं तो आपको तथे भी खटे करने पड़ेंगे और आपने जानते हैं कि जो तथे आपने खटे करें हैं वो reliable हैं की नहीं कितनी बार ऐसा लगता है जो यह planning की process है अरूचिक और नीरस लगती है क्योंकि मैंने बताया कि कोई भी ग्रह प्रवन अगर कर रहा है तो उसके दिमाग में हर टाइम किसने किसे तरह की planning चलती रहती है तो कितनी बार यह जो person जो management कर रहा है उसके लिए बहुत boring हो जाता है हर टाइम कुछने कुछ plan करना दूरदर्शिता का आभाव planning के लिए दूरदर्शिता बहुत important है दूरदर्शिता के आभाव में किसी भी तरह का नियोजन नहीं हो पाता है अंतमेह आकस्मिक ताएं कभी-कभी ऐसी emergency आ जाती हैं कि आपको जो आपके alternatives हैं या जो भी आपके आपने विकल्प चुन रखे हैं वो आपको change करने पड़ते हैं तो ये थे आपके नियोजन की सीमा है अब हम नियोजन को समझेंगे एक example के through चलिए बात करते हैं आपने family में एक washing machine खरीदनी है तो आपने अपना लक्ष बनाया कि आपको washing machine खरीदनी है ये आपका उद्देश है जो की लगुकालीन उद्देश है छोटा सा लक्ष है तो इसके लिए जो planning होगी वो भी बहुत जादा लंबी नहीं होगी छोटी ही होगी तो आपने सोचा है कि आपने washing machine खरीदनी है तो इसके planning के steps क्या होंगे पहले आप सोचेंगे कि आपको washing machine खरीदनी है तो पहले तो ये है कि कैसी चाहिए है semi-automatic चाहिए fully automatic चाहिए या किस प्रकार की आपको चाहिए फिर हम सोचेंगे आपका budget क्या है आप budget की ओर सोचेंगे फिर आप सोचेंगे आपने online खरीदनी है या फिर offline खरीदनी है इसके अलावा फिर आप है decide करेंगे कि किस रंग की लेनी है और किस weight की लेनी है और कौन उसे लेगा तो इस तरीके से आप planning कर रहे हैं अपने घर के लिए washing machine खरीदने के लिए चलिए जैसा हमने decide कर लिया है कि हमारा लक्ष है अपने घर के लिए washing machine खरीदना अब हम बात करते हैं संगठन की संगठन क्या है संगठन का मतलब यह है कि आपने कारे को और resources को एकत्रित करना है जिस person को responsibility दी जानी है उसे और जो उसको कारे दिया जा रहा है और जो संसाधन है वो उसको आपने संगठित करने है तो ये संगठन बहुत important है क्योंकि संगठन में यह जरूरी है कि आप जिसको भी वो जिम्मेदारी दे रहे है उसमें वो रुची रखे पहले दो रुची रखने के लावा दूसरी चीज़ यह है कि वो उसकारे के योग्य होना चाहिए येदि उसे इस विशे में ज्यादा जानकारी नहीं है तो बहुत मुश्किल है कि वो उसकारे को कुशलता पुर्वक संपन कर पाएगा संगठन अगर आपका अच्छा है तो न्यूनतम प्रयासों से ही आप अपने लक्ष को पूरा कर सकते हैं तो जैसा मैंने बताया कि हम वाशिंग मशीन लेना प्लैन कर रहे है तो आपने ये डिसाइड कर लिया है कि वाशिंग मशीन जो भी आपके head of the family है, father है वो इसे लेंगे लेकिन जब हम आगे बात करें संगठन की तो इसमें important है कि जो भी आपका कारे हो वो planning के according ही होना चाहिए और कारे का जो division है वो proper होना चाहिए कब-कब कौन सी चीज़ें होंगी ये होना important है दूसरा ये है संगठन का जो देश्य है कि कारे संपन्न होना ज़रूरी है और जो योजने आपने बनाई है उसको सफल बनाना इसका एक prime objective है इसके साथ ही क्योंकि आपने यहाँ पे कारे करने वाले और संसाधनों को आपस में संगठित किया है तो ये ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है कि साधनों का अफ्या ना हो और जितने भी लोग उसमें आपने involved हैं उस कारे को करने के लिए उनके बीच में अच्छा coordination हो ताकि लक्षों की प्राप्ति भली भाति की जा सके अगला step आता है नियंतरन नियंतरन क्या है? नियंतरन मींज controlling controlling का simple सा fact ये है कि आपने जो भी चीजें plan करी है वो किस दिशा में जा रही है वो देखना नियंतरन कहलाता है तो इसलिए हम कह सकते हैं नियंतरन एक ऐसे यंतर के समान है जो योजना को इच्छत परिणाम तक पहुचाने ही तु दिशा देता है तो आपने controlling करनी है कि कौन सी चीज कैसे हो रही है और क्या वो सही हो रही है कि नहीं हो रही है इन केस वो सही नहीं हो रही है तो उसके लिए आप proper step लेंगे जैसा मैंने बताया कि हमें washing machine लेनी है और हमारे पास हमने सोचा था कि हम online लेंगे लेकिन आपको online का जो option है वो ज़ादा समझ में नहीं आ रहा है या फिर ऐसा हो सकता है कि जो रंग आपने चाहा हो आप लें आपको वो online available नहीं हो रहा है तो आपको यहाँ पर फिर थोड़ा सा अपनी planning को change करना होगा तो इसलिए नियंतर्ण हर step पे बहुत ज़रूरी हो जाता है अब देखते हैं नियंतर्ण की विशेष्टाएं क्या है नियंतर्ण एक प्रबंध की प्रकिरिया है इसके अलावा नियंतर्ण जो है controlling वो continuous ती चलते रहेगी जैसे में आपको बताया कि हर step पे आपको देखते रहना है controlling करते रहने हैं कि दिशा सही है कि नहीं है इसके अलावा नियंतर्ण तथ्यों पे आधारित है जैसे कि हम washing machine की बात कर रहे हैं हमने देखा कि particular color जो हमें नहीं चाहिए था वो नहीं मिल रहा है तो हम shift हो गए उस चीज़ से और आगे बढ़ गए इसके अलावा नियंतर्ण सकारात्मक या नगारात्मक दोनों प्रकार का हो सकता है नियंतर्ण प्रबंधन के सभी स्तरों पर लागो होता है और नियंतर्ण का जो शेत्र है वो काफी व्यापक होता है चलिए बात करते हैं नियंतरन की अवस्थाएं कौन-कौन सी होती है इसकी सबसे पहली अवस्था है बल देना अथार जो भी आपको प्रोसेस चल रही है उसको एक शक्ति प्रदान करता है ये क्योंकि नियंतरन ये है क्योंकि देखे आपने प्लानिंग कर ली है और संगठन हो चुका है अब हम तीसे स्टेप नियंतरन पे हैं तो जब हम यहाँ पे आजाते हैं तो आपका अब्जेक्टिव होता है कि बस अब तो आपने उस अब्देश की पूर्ती करनी ही है तो ये उस पे जोर देता है कि चले आप अपने अब्जेक्टिव को पूरा कीजिए अगला है इसका निरक्षन जो भी आपकी प्रोसेस चल रही होती है तो उसमें इनिरक्षन करते रहता है मैंने बताया ना हर स्टेप पे चेकिंग हो रही है कि सही है कि नहीं है क्योंकि किसी भी कारे के निरक्षन द्वारा हम ये जान पाते हैं कि कारे सुचारू रूप से तथा योजना का अनुसार हो रहा है या नहीं अगला इसका स्टेप है समायोजन समायोजन का हर्थ है कि यदि आपको ऐसा लगता है कि दिशा सही नहीं है तो आपको नए निर्णे लेने होंगे जैसा कि हमारे ग्जाइंपल में बात हो रही है कि आपको ऑनलाइन वो kolor अविलेबल नहीं है मशीन का तो या तो आप कोई दूसरा कलर लेंगे या फिर आप ऑनलाइन नहीं खरीदेंगे ओफलाइन ही खरीदेंगे अंत हमारे स्टेप आता है मूल्यांकन मूल्यांकन द्वारा हमें यह पता चलता है जो हमारी केगे कारी हैं उसमें हम सफल हुए है या नहीं हुए है तो बढ़िया है पर अगर नहीं हुए है तो हमें कहां पर सुधार करने के आवश्य रहता है ये हमें मुल्यांकन द्वारा पता चलता है जानते हैं मुल्यांकन के उद्देश क्या है मुल्यांकन द्वारा यह जाना जा सकता है कि योजना बलानेने के बाद उसे उस प्रोसेस को पूर्व निर्धारित जो हुमारे लक्ष थे उसकी प्राप्ति कहां तक हुई है इसका मतलब यह है कि आप जो एवैलिवेशन कर रहे हैं तो किस लेवल तक आपने अपने अब्जेक्टिव को अचीव कर रहे है हो सकता है कि वो आपके अब्जेक्टिव कंप्लीटली फिल हो गए हो पर हो सकता है कहीं कहीं पर आप चुग गए हो मुल्यंकन से प्राप्त अनुभवों से भावी जीवन में किसी प्रकार के कारे को प्रार्म करने के लिए आधार मिलता है ऐसा नहीं है कि आपका जो कार्य है वो हमेशा सही हो अच्छा ही हो ऐसा कहा जाता है कि हम अपनी गलतियों से सीखते हैं तो अपनी गलतियों को आधार बना के आप नए निर्ड़ा और नए प्लानिंग कर सकते हैं मुल्यांकन द्वारा यह पता चलता है कि प्रवंधन प्रक्रिया के किस तर पर गलती वी और भविश्री में इससे कैसे बचा जा सकता है इसके अलावा मुल्यांकन द्वारा आत्म विश्लेशन के अफसर प्राप्तों होते हैं यदि मुल्यांकन के परिणामों को सकारात्मक दृष्टि से देखा जाए तो यह व्यक्तित्व के विकास में एक बार्ग दर्शक की रूप में भूमिका निभाते हैं आईए अब जानते हैं मुल्यांकन के प्रकार क्या क्या होते हैं पहला प्रकार है ओचक मूल्यांगन ओचक मूल्यांगन यह है कि आप आकस्मिक रूप से इसे कर सकते हैं ओचक मूल्यांगन से कम समय में अधिक सूशनाय पता चलती हैं जैसे इसके उधारण है विद्यार्थियों की अचानक से परिक्षा हो जाना सप्राइस जिसे कहते हैं या सरकारी विभागों में सम्मंदित उच्च अधिकारियों का अचानक आ जाना और चक मूल्यांकन है इसके बात आता है विस्तित मूल्यांकन इसमें मूल्यांकन करता प सबसे important मूल्यांकन आत्म मूल्यांकन ये मूल्यांकन आपके खुद के लिए होता है आत्म मूल्यांकन का महत्व ये है कि इससे व्यक्ति सुधारों के और बढ़ता है और अपनी कारशेली को और अधिक प्रवावशाली बनाता है जैसे हमने decide किया था कि हमको fully automatic machine चाहिए तो जब आप वो ले लेते हैं तो कितनी बाद जो प्रवंदक है उसमें गहराई से विचार करता है कि क्या fully automatic machine ही मेरी वरियता थी या मेरा काम semi-automatic से भी चल सकता था तो इस प्रकार का जो मूल्यांकन है जब व्यक्तिक खुद सोचता है तब हम इसे कहते हैं आत्म मूल्यांकन ये थे हमारे ग्रह व्यवस्था के सारे ही process लेकिन ये process कभी रुपती नहीं है इसके बाद ये process continuously चलती ही रहती है तो जब आपका एक लक्ष पूरा हो जाता है तो आप फिर से अपना नया लक्ष चुनते हैं फिर उसके लिए आयोजन करते हैं फिर उसके लिए नियांतरन करते हैं और फिर मुल्यांकन करते हैं इस प्रकार ये व्यवस्था चलती ही रहती है और इसी के साथ मैं अपने व्याख्यान को यहीं पर समाप्त करती हूं और आशा करती हूं कि मेरे सभी शिक्षार्थियों को ये व्याख्यान उपयोगी लगा हो धन्यवाद